हेलो दोस्तों, नमस्कार। समृद्धि टेक्निकल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम ब्रिटिश वर्नियर कैलिपर के बारे में चर्चा करेंगे। मैट्रिक वर्नियर के बारे में हमने बहुत अच्छे तरह से आपको बताया और इसके सारे वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड किया है। यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो आप इसे ज़रूर देखिएगा। तो इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं और आप फर्स्ट टाइम हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाइए। तो दोस्तों शुरू करते हैं vernier caliper. देखिए, एक vernier caliper है, इसके बारे में आपको पता होगा कि ये निकल क्रोमियम स्टील का बना हुआ है और इसके सभी पुर्जे जो है, कुछ का नाम लिखा है वो कुछ नहीं लिखा है। जैसे ये फिक्स जॉ है, मूवेबल जॉ, ये वर्नियर स्केल है, ये फाइन एडजस्टिंग स्क्रू है, लॉकिंग स्क्रू, इन सभी के बारे में हमने अलग से एक वीडियो बना के आपके चैनल में, हमारे चैनल में डाला है, आप उसे ज़रूर देखिएगा। तो इसका बनावट आप जानते हैं, इसके बनावट के बारे में आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसके रीडिंग को कैसे पढ़ते हैं और लिस्ट काउंट को कैसे निकालते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। तो समय को देखते हुए लिस्ट काउंट को पहले निकालेंगे। ये लिस्ट काउंट निकाल रहा हूं मैं, और दूसरा निकालना है अपने को रीडिंग कैसे सेटिंग किया जाता है। लिस्ट काउंट निकालने का मैं आपको तरीका बताऊंगा और उस तरीके से आपको निकालना है, बहुत आसान है। दोस्तों पहले मैं आपको इस स्केल के बारे में बता दूं कि इसमें जो स्केल है वो किस प्रकार से है, फिर आपको मैं लिस्ट काउंट निकाल के दिखाता हूं। तो देखिए, मैं इस स्केल को थोड़ा बड़े आकार में आपके सामने पेश कर रहा हूं। तो आपको ध्यान रखना है कि मैं क्या-क्या लिखा उसको आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले ऊपर वाला जो स्केल है वो है मेन स्केल, ठीक है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं M S main scale division, M S D, मैंने लिखा मेन स्केल डिवीजन। और ये जो मैंने बनाया है इसे एक इंच का जो दूरी है, एक इंच, उसको हम बांटेंगे चालीस भाग में टोटल, ठीक है। एक इंच को चालीस भाग में बांटेंगे, लेकिन चालीस भाग में बांटने से पहले हम सबसे पहले ये करेंगे कि एक इंच को पहले दस भाग में बांट लेते हैं। देखिए, एक इंच को हमने बांटा पहले दस भाग में, कितने भाग में? दस भाग में। तो मैं दस भाग में बांट देता हूँ। ये जीरो यहाँ से मान लीजिए जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, टोटल दस भाग हुआ। तो दोस्तों ये जो दस भाग है इसको हम मेन स्केल डिवीजन बोलेंगे और इसके एक एक भाग का मान जो हो जाएगा, जैसे एक लिखा दो तीन चार ऐसा करके ये पाँच छः सात आठ नौ और दस, मतलब ये टोटल एक इंच हो गया, ठीक है। तो ये इसका एक एक भाग को हम मेन स्केल डिवीजन बोलेंगे। क्या बोलेंगे दोस्तों?
मेन स्केल डिवीजन। तो इसको हम मानेंगे पॉइंट वन, मानेंगे क्या, ये तो चिरस्थायी है, तो ये हम, ये है पॉइंट वन, एक एक भाग। तो अभी तक हमने दस भाग बांटा, अब हम ना दस भाग के बीच में ऐसा करेंगे कि तीन और भाग बना देंगे। तो दस भाग को और जब इसके बीच में हम तीन लाइन खींच देते हैं तो बन जाता है चार भाग। देखिए मैंने तीन लाइन खींचा, एक दो तीन, तो कितना बन गया, एक दो तीन चार, ऐसा बनता है ना। आपको फिर से दिखा देता हूँ, एक दो तीन, मैंने खींचा तीन लेकिन बन गया चार, ठीक है। तो इसको बोलेंगे sub division, sub scale division, ठीक है, सब स्केल डिवीजन। तो हम इसे यहां लिखते हैं एस स्केल, मतलब एस एस डी लिख देता हूं मैं यहाँ। तो सब स्केल सब स्केल डिवीजन जो है उसका एक भाग का मान, अब यदि आप मान लीजिए point one main scale division का एक भाग हुआ तो उसके चार भाग में बांट दिया, तो पॉइंट वन को चार भाग में जब बांटते दोस्तों zero point zero zero sorry, अब देखिए एक भाग का मान पॉइंट वन है मेन स्केल डिवीजन का, अब उसको चार भाग में आप बांटते हैं तो क्या होता है, एक एक भाग का मान होता है पॉइंट टू फाइव, है ना, एक एक भाग का। जैसे आप पॉइंट टू फाइव फिर जोड़ दीजिए, पॉइंट टू फाइव फिर जोड़ दीजिए, पॉइंट टू फाइव फिर जोड़ दीजिए, टोटल जोड़ेंगे तो आ जाएगा पॉइंट वन, ये पॉइंट वन आता है। तो इसी प्रकार से हमने इस एक भाग का मान लेंगे पॉइंट जीरो टू फाइव, किसका, सब डिवीजन, कहाँ से आया, तो इसको चार भाग में जब बांटा, तो ऐसे ही जब सभी को ऐसा चार भाग में बढ़ जाता है तो टोटल भागों की संख्या जो होती है वो चालीस हो जाता है। कितना हो जाता है, चालीस, फोर्टी। तो एक इंच को हमने बांटा कितने भाग में, चालीस भाग में। तो आपको ध्यान ये रखना है कि हम एक इंच को चालीस भाग में बांट रहे हैं, ये आपने, आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि इस भाग में बांटना है। तो दो स्केल हो गया, और तीसरा दोस्तों है वर्नियर स्केल। तो ये देखिए हम यहां से प्राप्त करेंगे, ये जो इसके मूवेबल जॉ है इसके ऊपर वर्नियर स्केल है, उसको हम लिखेंगे वर्नियर स्केल डिवीजन, और उसका एक भाग का मान होता है zero point zero zero one. आपको मन में ये सवाल आया होगा कि ये कहाँ से आया, तो दोस्तों वो पहले हम इसे ज्ञात कर लेते हैं। तो हम ज्ञात कैसे करेंगे, देखिए लिस्ट काउंट क्या होता है, उस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा लिए जाने वाला सबसे न्यूनतम माप होता है लिस्ट काउंट। हम लिस्ट काउंट कैसे लेंगे, आपको करना क्या है, इसके जो स्मॉल भाग है उसका एक भाग का मान ले लो, अर्थात मेन स्केल डिवीजन का एक भाग, एक भाग आपको लेना है, मेन स्केल डिवीजन का एक भाग, ठीक है, मेन स्केल डिवीजन का एक भाग लेना है बटे वर्नियर के खानों की संख्या, ठीक है, वर्नियर स्केल के खानों की संख्या। तो आपको वर्नियर स्केल जो है, वर्नियर स्केल की खानों की संख्या तो खानों की संख्या दोस्तों कितना है, देखिए ये है 25, टोटल कितना है 25। तो इसके एक भाग का मान आपको लेना है तो आप 0.025 ले सकते हैं, या आपको यदि लगता है कि हम एक बटे चालीस लिख के इजी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं तो हम एक बटे चालीस लिख देते हैं। बात एक ही है, एक इंच को 40 भाग में बांटा तो एक बटे चालीस चालीस ले सकते हैं या पॉइंट जीरो टू फाइव भी ले सकते हैं। वर्नियर के खानों की संख्या कितना है दोस्तों, 25 है, ये 25। अब हमको क्या करना है, एक बटे चालीस और उसके नीचे है 25, तो 25 मतलब एक है, उसके नीचे कुछ भी नहीं है मतलब एक है, ठीक है। तो अब इसको एक बटे चालीस ऐसे लिख सकते हैं ना, ये एक को ऊपर ले जाएंगे क्योंकि भाग को गुणा में बदलना है, तो एक ऊपर चला जाएगा तो एक बटे पच्चीस, तो ये हो जाएगा ये एक बटे एक हज़ार। और जब इसको देखिए यहाँ एक जीरो लगाएंगे तो एक दशमलव आता है, फिर एक जीरो लगाएंगे तो एक जीरो आएगा, फिर एक जीरो लगाएंगे तो एक जीरो यहाँ लगाएंगे और इसको एक बार में घटेगा तो ये हो जाएगा point zero zero one inch. दोस्तों ये क्या है, लिस्ट काउंट है। लिस्ट काउंट मतलब होता है कि इसका एक भाग का न्यूनतम मान, ठीक है। तो लिस्ट काउंट हमारा जो वर्नियर स्केल का मान है वही लिस्ट काउंट है। अब हमारे पास आ गया zero point zero zero one inch, सभी आंकड़ा इंच में है। ये हो गया हमारा तीन स्केल, ठीक है। ये हमने देख लिया कि हमारे पास तीन स्केल है। लिस्ट काउंट निकालने का ये एक फॉर्मूला है, मेन स्केल का एक भाग का मान बटे वर्नियर के खानों की संख्या। ये हमारा कैलकुलेशन इस प्रकार से होगा इसका। अब हम देखेंगे इसके ऊपर मान रख के हम स्केल को कैसे पढ़े, तो देखते हैं। अब देखिए आप बहुत तेजी से सीख जाएंगे और आपको बहुत मज़ा आ रहा होगा कि अरे तो बहुत ही इजी चीज़ है। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि लोग चार साल आईटीआई कर लेते हैं, एक साल ट्रेनिंग भी कर लेते हैं, लेकिन आईटीआई मीन्स बहुत सारे तीन चार साल पूरा बर्बाद कर देते हैं, उसके बावजूद भी ये नहीं बनता है। तो आपको ऐसा दिन नहीं देखना है, आपको तो सुनहरा दिन देखना है। इसलिए आप देखिए ये है जीरो, फिर ये वन, फिर ये टू, ये थ्री, मान लीजिए फोर। अब मेन स्केल है ये, ठीक है, ये मेन स्केल है और मैं वर्नियर स्केल नीचे बनाऊंगा, वर्नियर स्केल। अब ये एक दो तीन ऐसा करके पूरे जगह लाइन बढ़ता है, ये लाइन। अब मैं यहाँ पे एक वर्नियर स्केल बनाता हूँ जिसमें मैं लिखता हूँ ये जीरो को ये, फिर आपको करना क्या है आप ध्यान रखिएगा, मैं बता रहा हूँ क्या करना है आपको। नीचे जो 25 भाग है वो वर्नियर स्केल है इस प्रकार से रहता है और भी आगे बहुत रहेगा, पर मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए किया है। तो मान लीजिए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दसवां लाइन मान लीजिए ऊपर के किसी भी लाइन से बहुत अच्छे से मैच करता है। वो कौन सा लाइन है हमको कोई मतलब नहीं, ऊपर कौन सा लाइन है, हमको सिर्फ ये देखना है कि नीचे कौन सा लाइन सबसे सटीकता और स्पष्टता के साथ मैच कर रहा है। हाँ, जब मेन स्केल लेना हो जाता है तो फिर हमारा वर्नियर का ही काम रहता है, मेन को दोबारा नहीं लेना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हाँ आपको क्या क्या दिख रहा है। आपको तीन मेन स्केल दिख रहा है, देखिए तीन पार कर गया मतलब तीन तो आपको मेन स्केल लेना है। उसके बाद आपको सब डिवीजन देखना होता है, जो मैंने यहाँ लिख के रखा है इसे आप नजर कीजिए। पहले मेन स्केल लेंगे आप, फिर सब डिवीजन लेंगे, फिर वर्नियर डिवीजन लेंगे, तीन को लेंगे और क्वेश्चन खत्म। कैसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए तीन मेन स्केल पार किया मतलब तीन तो हम यहाँ लेंगे, ठीक है। सब डिवीजन कितना पार किया, जीरो ने सब डिवीजन को पार कर गया एक दो, दो सब डिवीजन पार किया तीन के बाद, तो मैंने दो सब डिवीजन लिया यहाँ पे। अब बचता है मेरे पास वर्नियर डिवीजन। तो वर्नियर का जो दोस्तों दसवां लाइन जो है वो मैच किया किसी भी ऊपर के लाइन के साथ। एक ही लाइन 25 लाइन में से एक ही लाइन ऐसा होता है जो किसी भी लाइन के साथ स्पष्ट मैच करता है, तो वो मा-, मैंने माना दसवां लाइन, तो दस यहाँ पे मैंने लिया टेन। हो गया दोस्तों हमारा जो कैलकुलेशन का जो, जो हमको फिटमेंट बैठाना था वो हमने बैठा दिया। अब देखिए इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट थ्री ये हो जाएगा, जीरो आपको लगाना जितना लगा दीजिए आपके मन मर्जी। और यहाँ देखिए दो के साथ इसको गुणा करेंगे तो क्योंकि ये दो सब डिवीजन गया, मेन डिवीजन आपने ले लिया, सब डिवीजन दो भाग है, तो आपको इसको मल्टीप्लाई करना है पॉइंट जीरो टू फाइव, तो जीरो फाइव जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब बचता है आपके पास वर्नियर डिवीजन, तो वर्नियर का ये दस भाग है, तो आपने दस लिया, दस ले लिया, तो दस को जब करेंगे तो जीरो वन जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसको आप जोड़ देंगे तो पाँच एक छः और तीन और ये पॉइंट और ये इंच हो गया आपका कैलकुलेशन, आपका सेटिंग कंप्लीट, ठीक है ना। तो आप समझ लो ये था हमारा vernier caliper के बारे में विस्तृत चर्चा, और इसमें आपको बहुत ही फायदा हुआ होगा, बहुत अच्छे से आप समझे होंगे। यदि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, कमेंट्स करिए, और यदि आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप निश्चित तौर पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, क्योंकि मैं लगातार और लगातार वीडियो को डाल रहा हूँ, इसलिए आप लगातार वीडियो को देखते रहिए और आप देखते रहिए Samriddhi technical. Thank you, thank you for watching.